परिवार यानी कि फैमिली घड़ी की सुइयों के जैसा होना चाहिए, भले एक फास्ट हो, भले एक स्लो हो, या फिर बड़ा हो या छोटा हो, पर किसी की बारह बजानी हो ना तो सब परिवार मिलकर एक साथ हो जाए। इसको बोलते हैं हम सभी परिवार। और यहाँ पर ऊंच नीच जलन भावना बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए। आप कम कमाते हैं, बेसी कमाते हैं, ये सब चीज को भी लेकर दिमाग में कभी आना नहीं चाहिए, वरना बहुत सारा परिवार टूट जाता है, बिखर जाता है। और बिखर जाने के बाद एहसास होता है कि गलत हो गया है। लेकिन एक बार जब परिवार टूटता है ना तो जोड़ना बहुत मुश्किल होता है। अगर आप जुड़ भी जाता है ना तो पहले वाला प्यार कभी नहीं होता है। तो याद रखिएगा, कम हो बेसी हो, लेकिन आपको जैसा भी हो परिवार को लेकर चलना है। क्लास को स्टार्ट करूंगा इसी के साथ आज और बोलूंगा चैनल के ऊपर जो भी नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद नोटिफिकेशन के बेल को दबा दीजिएगा ताकि हर एक क्लास का अपडेट आप सभी को मिलता रहे। और आप सभी हमारा एप्लीकेशन जो है वो गूगल के प्ले स्टोर से डाउनलोड कर कर किसी भी एग्जाम का मॉक टेस्ट जो है वो आप सभी दे सकते हैं। अगर वहां से 399 वाला पैकेज बाई करेंगे तो एक साल के वैलिडिटी के साथ आप बैंक, रेलवे, एसएससी किसी का भी एग्जाम दे सकते हैं हिंदी और इंग्लिश में पूरे एक साल तक। और एक साल तक आने वाले हर एक एग्जाम का मॉक टेस्ट आप सभी को दिया जाएगा। और आज कवर करेंगे हम सभी 19 और 20 मार्च के इंपॉर्टेंट करंट अफेयर। उसके साथ एक बात और बोल दूं कि आज से आपका एसएससी सीएचएसएल का एग्जाम जो है वो पोस्टपोन कर दिया गया है, बाद में होगा और जब भी डेट आएगा मैं आप सभी को पक्का इन्फॉर्म करूंगा। तो आज आप सभी का एग्जाम जो है वो नहीं है, पहले आप ये क्लियर कर लेना और सभी को इन्फॉर्म कर देना। कल एसएससी के द्वारा जो है वो ऑफिशियल नोटिफिकेशन रिलीज कर कर जानकारी दे दी गई थी, ठीक है। और आज का पहला क्वेश्चन है, किस कंपनी को एनसीएलटी से इंसॉल्वेंसी प्रोसेस के जरिए जेपी इंफ्राटेक का जो है वो अधिग्रहण करने का मंजूरी जो है वो मिल गया है? तो किस कंपनी को जो है वो परमिशन मिल गया है? तो वो है आपका एनबीसीसी यानी नेशनल बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन कॉरपोरेशन, ठीक है। फुल फॉर्म भी याद रखिएगा कंपनी का पूरा। अगला प्रश्न हमारे सामने है, सरकार ने बैंकिंग कानून में संशोधन करने के लिए एक विधेयक जो है वो पेश किया है और किसके विनियमन के तहत सहकारी यानी यहां पर बात करा कोऑपरेटिव बैंक में लाने का प्रयास किया है।
तो किसका? RBI, reserve bank of India के विनियम के तहत। ठीक है, अगला प्रश्न हमारे सामने है, हाल ही में एमएमटीसी लिमिटेड के नए अध्यक्ष और प्रबंध निदेशक यानी who has been appointed as the new chairman and managing director of the MMTC limited, किसे नियुक्त किया गया है? तो उनका नाम है सुधांशु पांडे, ऑप्शन नंबर आपका सी। इनको जो है वो नया अध्यक्ष और प्रबंध निदेशक बना दिया गया है एमएमटीसी लिमिटेड का। ठीक है, अगला प्रश्न हमारे सामने है, केंद्र सरकार यानी सरकार ने नए केंद्र वित्त सचिव के रूप में किसे नियुक्त करने का निर्णय लिया है? Who has been appointed as a new union finance secretary, और उनका नाम क्या है? अजय भूषण पांडे, ऑप्शन नंबर आपका डी। अगला प्रश्न हमारे सामने है, ये क्वेश्चन भी काफी इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। ग्लैक्सो स्मिथक्लिन इंडिया के प्रबंध निदेशक यानी मैनेजिंग डायरेक्टर और उपाध्यक्ष यानी वाइस प्रेसिडेंट के रूप में किसे नियुक्त किया गया है, किसे अपॉइंट किया गया है, उनका नाम बताना है। किस कंपनी का एमडी और वाइस प्रेसिडेंट, तो उस कंपनी का नाम है आपका ग्लैक्सो स्मिथक्लिन। ठीक है, और उनका नाम क्या है? तो उनका नाम है आपका श्रीधर वेंकटेश, ऑप्शन नंबर आपका बी। अगला प्रश्न हमारे सामने है, आहार खाद्य और आतिथ्य मेले का 35वां संस्करण किस शहर में आयोजित किया जा रहा है? The thirty fifth edition of Aahar Food and Hospitality Fair is being held in which city? और वो है आपका नई दिल्ली। ठीक है, तो आपके एग्जाम में अगर पूछ दे thirty fifth edition of Aahar Food and Hospitality Fair is being held in which city, तो आप क्या बोलेंगे? नई दिल्ली। और नई दिल्ली के उपराज्यपाल कौन है? अनिल बैजाल। अगला प्रश्न हमारे सामने है, जैक वेल्च जिनका हाल ही में निधन हो गया है, निम्नलिखित में से वह किस कंपनी के सीईओ यानी चीफ एग्जीक्यूटिव थे, आपको बताना है। तो वो कंपनी है आपका जेई, और इसका फुल फॉर्म क्या है इस कंपनी का? जनरल इलेक्ट्रिक। ठीक है, कंपनी याद रखिएगा, जनरल इलेक्ट्रिक कंपनी के सीईओ थे कौन? जैक वेल्च, जिनका हाल ही में निधन हो गया है। अगला प्रश्न हमारे सामने है, अप्रैल से दिसंबर के बीच में, ठीक है, 2019 की बात कर रहा है, अप्रैल से दो हज़ार उन-, अप्रैल से दिसंबर की अवधि में किस देश ने भारत में एफडीआई यानी फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट का सबसे बड़ा स्रोत बना रखा है? तो वो कौन है? वो है आपका सिंगापुर, ऑप्शन नंबर डी। और सिंगापुर के राष्ट्रपति कौन है? हलीमा याकूब। ठीक है, अगला प्रश्न हमारे सामने है, हाल ही में प्रकाश पुरस्कार, यहां पर प्रकाश नहीं होगा, लाइट अवार्ड बोला है, याद रखिएगा हिंदी में भी आपका लाइट अवार्ड होगा। हाल ही में लाइट पुरस्कार के 128वें राष्ट्रमंडल अंक के विजेता के रूप में किसे नामित किया गया है? Who has been recently named as the winner of the 128 Commonwealth Point of Light Award? और उनका नाम है आपका आसाम के जो एक सोशलिस्ट है जिनका नाम क्या है, जा, जादव पयंग। ऑप्शन नंबर आपका डी याद रखिएगा, ये आसाम के रहने वाले हैं। अगला प्रश्न हमारे सामने है, निम्नलिखित में से कौन लद्दाख में आ, टेकिंग गाइड पेश करने वाली पहली महिला बन गई है? ये क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट है क्योंकि को जो भी पहली बार होता है तो मैं आपको हमेशा बोलता हूं वो क्वेश्चन क्या है, अपने आप में इतिहास रच दिया है। कोई भी क्वेश्चन अगर पहली बार हो रहा है कुछ चीज भी, तो वो क्वेश्चन कहीं ना कहीं हिस्ट्री बन जाता है, तो वो क्वेश्चन ऑटोमेटिक जो है वो इंपॉर्टेंट बन जाता है और ज्यादा चांसेस बन जाते हैं कि आपके एग्जाम में ये क्वेश्चन क्वालिफाई करे। तो क्वेश्चन क्या बोला है, निम्नलिखित में से कौन लद्दाख में ट्रेकिंग गाइड पेश करने वाली पहली महिला बन गई है? Which among the following has become the first woman to introduce a trekking guide in Ladakh? और उनका नाम क्या है? Option number D Thinlas Chorol. Option number आपका डी। और एक बात, लद्दाख के उपराज्यपाल का नाम क्या है? तो सभी को पता है आर के राधा कृष्णा माथुर। तो क्या याद रखेंगे? आर के एम यानी राधा कृष्णा माथुर। ठीक है, अगला प्रश्न हमारे सामने है, निम्नलिखित में से कौन सा देश अपने विज्ञापन और प्रौद्योगिकी क्षेत्र को मजबूत करने के लिए तैयार है और बिम्स्टेक समूह में नेतृत्व करने की योजना है? कौन सा देश है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये वाला भी। तो वो देश है आपका Sri Lanka, option number D. Which among the following country is all to set to reinvigorate its science technology sector and plan to take the lead in BIMSTEC group? और उसका नाम क्या है? श्रीलंका। श्रीलंका का करेंसी तो सभी को पता है, याद हो गया होगा, श्रीलंकन रूपी। राजधानी श्री जयवर्धने पुरे कोटे। और ये पीएम का नाम अभी आप भूल जाओ क्योंकि 25 अप्रैल से विधानसभा भंग कर दिया गया और दोबारा चुनाव है आपका श्रीलंका में। राष्ट्रपति का नाम याद रखिएगा गोटाबाया राजापक्सा, जो कि एग्जाम में काफी बार बन भी रहा है। अगला प्रश्न हमारे सामने है, निम्नलिखित में से कौन सा विश्वविद्यालय ने 2020 के क्यूएस वर्ल्ड यूनिवर्सिटी विश्व रैंकिंग में शीर्ष स्कोर हासिल किया है? क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट है। Which among the following university has bagged the top score in the QS World University Subject Ranking for 2020? और वो है आपका हैबरा विश्वविद्यालय, ऑप्शन नंबर आपका सी। ठीक है, अगला प्रश्न हमारे सामने है, IRDAI insurance regulatory development authority of India ने बीमा कंपनी से निम्नलिखित में से कौन सी बीमारी को कवर करने के लिए नीति तैयार करने को कहा है? तो आप सभी को पता है अभी बहुत ज्यादा प्रकोप फैला है किसका, कोविड नाइनटीन यानी कोरोना वायरस का, इससे लड़ने के लिए। और आज का आपका पहला प्रश्न यहीं से निकल कर आ रहा है। आप सभी को ये कमेंट कर कर बताना है ना कि इरडा का हेडक्वार्टर कहां पर है, इसके चेयरमैन कौन है, यह बना कब था, यानी इसका एस्टेब्लिशमेंट ईयर आपको बताना है, ठीक है। यह बना कब था, किस वर्ष में, इसके चेयरमैन अध्यक्ष कौन है, और क्या बताना है आपको साथ साथ आपको यह भी बताना है इसका हेडक्वार्टर मुख्यालय कहां पर है। तो यह आपका आज का पहला प्रश्न है, ठीक है। अगला प्रश्न हमारे सामने है, किस कंपनी ने सामाजिक उद्यम स्टार्टअप को तकनीक सहायता प्रदान करने के लिए एसेंचर, जो एक बहुत बड़ी आईटी कंपनी के साथ जो है वो हाथ मिलाया है? उद्यम स्टार्टअप के लिए किस सामाजिक कंपनी ने, किस कंपनी ने, तो वो कंपनी है आपका माइक्रोसॉफ्ट, जिसके सीईओ कौन है, सत्या नडेला, और जिसके फाउंडर कौन है, तो सभी को पता है बिल गेट्स। अगला प्रश्न हमारे सामने है, उत्तर प्रदेश सरकार ने जानवरों की देखभाल करने वाले व्यक्तियों को आवारा गायों को पालने के लिए प्रति माह कितने रुपए देने की घोषणा की है? तो नौ सौ, नौ सौ प्रति माह देने की घोषणा किया गया है। अगला प्रश्न हमारे सामने है, कौन सी राज्य सरकार स्मार्टफोन खरीदने के लिए स्नातक स्तर के अंतिम वर्ष में पात्र छात्रों को पांच हजार रुपए जो है वो प्रदान करेगी? Which state government will provide rupees 5000 to eligible student in the final year of undergraduate level for buying smartphone? और वो राज्य है आपका त्रिपुरा, ऑप्शन नंबर आपका डी। और त्रिपुरा के सीएम बिप्लब कुमार देब, राजधानी आगरा अगरतला, और राज्यपाल कौन है, रमेश बैस, ठीक है। तो क्वेश्चन आज थोड़ा ज्यादा था और आपको टाइमिंग कम लग रहा होगा कि भैया 10 से 11 मिनट में दो दिन का करंट अफेयर कवर करवा दिए। आप क्वेश्चन काउंट करोगे ना तो 17 से 18 क्वेश्चन थे आपके दो दिन के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। इसका पूरा PDF आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, या फिर आप हमारे टेलीग्राम से भी जो है वो डाउनलोड कर सकते हैं। सो मेरे जितने भी भाई बहन हैं सभी को बहुत बहुत गुड मॉर्निंग। आपका दिन बहुत अच्छा हो और अपने साथ साथ अपने मम्मी और पापा दोनों का ही ख्याल रखिएगा। और हाँ, वायरस फैल चुका है बहुत ज़्यादा, तो आपकी जिम्मेवारी बनती है अपने परिवार का सेफ्टी का ख्याल रखने का, ठीक है ना। चलिए।